आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ का सबसे लोकप्रिय channel R N N news, खबर आप तक।
नमस्कार, मैं हिमानी सिंह और आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ की सबसे लोकप्रिय चैनल RNN news. आइए अब बढ़ते हैं खबरों की ओर।
पलारी ब्लॉक के ग्राम पंचायत गिर्रा में हाथी का कहर जारी है, जिसमें फसलों को पूरा नुकसान कर दिया है। आपको बता दें कि बलौदाबाजार जिले के पलारी विकासखंड के ग्राम पंचायत गिर्रा में लगातार दो दिनों से करीब 200 से लेकर 250 एकड़ तक के फसलों को नुकसान पहुंचा दिया, जिससे पूरा ग्रामीण चिंतित है। ग्रामीणों से बातचीत होने पर ग्रामीणों ने बताया कि हाथी झुंड के झुंड आते हैं और आते ही पूरे फसलों को बर्बाद कर दिया है, जिसमें हाथियों की संख्या तेरह से लेकर पंद्रह बताई जा रही है और उसके साथ छोटे छोटे हाथियों के दो बच्चे भी शामिल हैं, जिसमें तीन खतरनाक दंतैल हाथियां बताई जा रही हैं।
हम लोग पहुंचे ग्राम गिर्रा में, पता चला है कि यहाँ पे हाथियों का दल आया हुआ है। क्या है सर पूरा मामला बताएंगे जानकारी।
यहाँ के ग्रामीणों का जो है दहशत फैला हुआ है हाथी के दल को देख करके और फसल को नुकसान पहुंचाया जा रहा है बहुत ज़्यादा।
तो इसमें क्या मामला सामने है सर यहाँ पे?
वो क्या है अपने ऐसे उधर कहना चाहिए रोहासी तरफ से आए हुए हैं और वापस पुनः फिर वो लोग अपने रास्ते से वापस जाना चाह रहे हैं लोग।
जी जी तो जैसे कि नुकसान नुकसान हुआ है उसका पता चल पाया कि नहीं पाया है सर?
अभी सर्वे करने से पता चलेगा अभी।
बात कर दिया फसल को।
कम से कम दो ढाई सौ एकड़ ज़मीन जो है बर्बाद हुआ है, क्योंकि हाथी का दल जो है पंद्रह के एवरेज पंद्रह सोलह के में है और वो हाथी आ रहा है फिर जा रहा है। अभी पूरा आ, हमको दिन भर हो गया है, हाथी कल से आया हुआ है और इस कारण से क्या है आ, आ रहे हैं जा रहे हैं, हाथी जो है इधर उधर हो रहा है तो उसमें फसल जो है ज़्यादा नुकसान हो रहा है।
हाथियों को भगाने के लिए ग्रामीण और वन विभाग के कर्मचारी एवं अधिकारियों द्वारा हाथी को जंगल की ओर खदेड़ा जा रहा है। फसल नष्ट होने पर यह बात भी सामने आ रही है कि गिर्रा से लेकर वहां के आसपास ग्रामीणों के फसलें भी बर्बाद हुए हैं, जिसमें गिर्रा, कोदवा, गबौद, सुंदरी आदि गांव के फसलों को भारी मात्रा में नुकसान पहुंचाया गया है। RNN news के लिए बलौदाबाजार जिले के पलारी ब्लॉक से चेतन पुरेना की रिपोर्ट।